हेलो बच्चों, आज मैं तुम्हें कॉन्टिन्यूटी और डिसकॉन्टिन्यूटी वाले क्वेश्चंस कराने जा रहा हूं जो JEE Main 2020 में पूछा गया था। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन हमारा ये है, देखो इसको पढ़ो जल्दी से। एफ एक्स बराबर x bracket x by two for minus ten to plus ten where bracket T denote the greatest integer function then the number of points of discontinuity of f is equal to. तो ये जो फंक्शन दिया हुआ है ना x into bracket x by two, ये कितने जगहों पर डिसकॉन्टिन्यूअस है ये पूछा जा रहा है, और ये सब्जेक्टिव में आया था। ठीक है, कितने जगहों पर ये डिसकॉन्टिन्यूअस है, तो कैसे सॉल्व करना है। देखो, जो ब्रैकेट फंक्शन होता है उसकी प्रॉपर्टी आपको पता होनी चाहिए। ब्रैकेट एक्स कहाँ पर डिसकॉन्टिन्यूअस होता है, ये ब्रैकेट एक्स, एक्स की वैल्यू जीरो पर, प्लस माइनस वन पर, प्लस माइनस टू पर, प्लस माइनस थ्री पर, ऐसे पॉइंट्स पर ये डिसकॉन्टिन्यूअस होता है। ठीक है, अगर मान लो ब्रैकेट के अंदर x बाई टू लिखा हुआ है तो ये कब डिसकॉन्टिन्यूअस होगा, जब x बाई टू की वैल्यू जीरो या plus minus one, plus minus two, plus minus three and so on. ठीक है, कुल मिला कहने का मतलब कि ब्रैकेट के अंदर जो कुछ लिखा हुआ है उसकी वैल्यू जब कोई इंटीजर हो जाए तो ब्रैकेट फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूअस हो जाता है। और उसके बाहर क्या लिखा हुआ है इस पर भी डिपेंड करता है। ये मतलब अगर डिसकॉन्टिन्यूअस हो रहा हो तो डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन को कॉन्टिन्यूअस बनाने के लिए बाहर अगर जीरो से मल्टीप्लाई कर दो, अब तो कोई तुमसे कहता है कि zero into bracket x continuous है डिसकॉन्टिन्यूअस, मान लो ऐसे, तो ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, अरे ये क्या है, एक्स एक्सिस है। ठीक है, तो जीरो को जब मल्टीप्लाई कर देते हैं किसी फंक्शन, किसी डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन में, तो वो कॉन्टिन्यूअस बन जाता है। तो ब्रैकेट फंक्शन तब तक डिसकॉन्टिन्यूटी का खेल खेलता रहेगा जब तक बाहर जीरो ना आ रहा हो, ध्यान रखना। ठीक है, तो अगर अकेला सिर्फ ब्रैकेट एक्स बाई टू होता तब तो कोई दिक्कत ही नहीं थी, बाहर एक्स है तो इसकी वजह से भी कुछ फर्क पड़ेगा, उस फर्क को मैं तुम्हें अभी बताने जा रहा हूँ। ठीक है, चलो फिलहाल ये जो क्वेश्चन पूछा गया था इसको सॉल्व कैसे करना है। देखो, एक्स बाई टू ब्रैकेट के अंदर है और x की वैल्यू क्या दे रखा है, माइनस टेन से प्लस टेन, तो तुरंत x बाई टू की वैल्यू पर चले आओ, माइनस फाइव से प्लस फाइव। ठीक है, तीनों में आपने टू से डिवाइड कर दिया, x बाई टू की वैल्यू माइनस फाइव से प्लस फाइव वैरी कर रही है। तो x बाई टू की वैल्यू जब इंटीजर होगी, x बाई टू की वैल्यू जब इंटीजर होगी तभी ये डिसकॉन्टिन्यूअस होगा। तो x बाई टू की वैल्यू माइनस फाइव से फाइव के बीच कौन सा इंटीजर आता है, ब्रैकेट के अंदर कुछ भी लिखा हुआ है उसकी वैल्यू जो पॉसिबल इंटीजर हो सकती है बस उसी पर वो डिसकॉन्टिन्यूअस होगा, मतलब संभावना वही है। तो ये माइनस फोर, तो x बाई टू की वैल्यू माइनस फोर हो जाए, हाँ, और माइनस थ्री हो जाए, माइनस टू हो जाए, माइनस वन हो जाए, ज़ीरो हो जाए, और इसी तरीके से वन हो जाए, टू हो जाए, थ्री हो जाए और फोर हो जाए, तो इस पर संभावना है कि ये डिसकॉन्टिन्यूअस हो। भाई एक्स बाई टू की वैल्यू माइनस फाइव से फाइव के बीच में होनी चाहिए और एक्स बाई टू की वैल्यू जब भी इंटीजर होगी तो ये डिसकॉन्टिन्यूअस होगा। तो इसमें और इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, इस पर दिक्कत है, हो सकता है कि जीरो पर ये कॉन्टिन्यूअस हो जाए। क्यों? क्योंकि बाहर एक्स लिखा हुआ है। जब आप जीरो पर कॉन्टिन्यूटी की चेक करोगे तो जीरो, जीरो प्लस एच और जीरो माइनस एच में तीनों पर इसकी वैल्यू सेम आ जाएगी। देखो ब्रैकेट एक्स तब तक डिसकॉन्टिन्यूअस रहेगा जब तक कि वो अकेला है और एक्स की वैल्यू इंटीजर होती चली जाए। अगर ये जीरो हो जा रहा है और बाहर कुछ ऐसा लिखा हुआ है, जैसे मान लो साइन एक्स लिखा हुआ है या साइन पाई एक्स लिखा हुआ है या कुछ भी लिखा हुआ है, कहने का मतलब जी जो बाहर जो फंक्शन लिखा रहता है ना, अगर ये कहीं जीरो हो जा रहा हो किसी वजह से, तो उस जगह पर हमें एक बार चेक कर लेना चाहिए या अंदाजा लगा लेना चाहिए कि वहां पर कॉन्टिन्यूस है कि डिसकॉन्टिन्यूस है। तो ये यहाँ पर तो डिसकॉन्टिन्यूस है ही, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। मतलब x की वैल्यू आप माइनस एट कह दो, माइनस सिक्स कह दो, माइनस फोर कह दो, माइनस टू कह दो और टू फोर सिक्स एट, इतने पर तो डिसकॉन्टिन्यूस है ही आठ पॉइंट पर। जीरो पर इसमें देखो एफ जीरो की वैल्यू कितनी आएगी, zero, F zero plus H कितना आएगा, जीरो, ठीक है, और एफ जीरो माइनस एच कितना आएगा, ये भी जीरो ही आएगा। क्यों? क्योंकि जीरो माइनस एच इंटू कुछ भी कर रहे हो तो है तो बाहर माइनस एच ना, तो limit h tending to zero, तो वो तो जीरो बना ही देगा। तो बाहर की जो वैल्यू अगर जीरो के एकदम नजदीक है तो ब्रैकेट एक्स भी कुछ नहीं कर पाएगा और कॉन्टिन्यूस बन जाएगा, ब्रैकेट एक्स जो है वो डिसकॉन्टिन्यूस नहीं बना पाएगा। तो ये जो फंक्शन लिखा हुआ है ये आठ जगहों पर डिसकॉन्टिन्यूस है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा एट पॉइंट्स पर ये डिसकॉन्टिन्यूस है। ठीक है, समझ में आ रही बात? तो ये फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस है at the eight different points, और जो जीरो देख रहे थे आप, जीरो पर ये फंक्शन जो है कॉन्टिन्यूस बन गया था क्योंकि बाहर x लिखा हुआ है जिसने इसकी वैल्यू को बदलने ही नहीं दिया, इसकी वैल्यू को रोक करके एक जगह पे ले आया इस x ने। ठीक है, तो चलो एक क्वेश्चन ये भी हो गया और अब हम अगला क्वेश्चन ये देखते हैं। ठीक है, तो इसके पहले वाला जो क्वेश्चन था वो समझ में आ गया होगा। अब इस क्वेश्चन में देखो, if a function f x is defined by this be continuous for some a b c belong to real number and f dash zero, ये थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है क्वेश्चन नहीं, f dash zero plus f dash two बराबर e, then the value of a is. तो फाइंडिंग द अननोन का जो कॉन्सेप्ट है ना कॉन्टिन्यूटी में, तो वही यूज करना है इसमें। तो इसमें दिया हुआ है ए की वैल्यू निकालो, वैसे इसमें ए बी सी तीन अननोन्स दिखाई दे रहे हैं, तुम्हें सिर्फ ए की वैल्यू निकालने के लिए कहा गया है। अच्छा है सिर्फ ए की वैल्यू निकालने के लिए कहा गया है, नहीं तो क्या होता, तुम्हें कितना ज़्यादा सॉल्व करना पड़ता। नहीं देखो इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एफ एक्स बराबर ये दिया हुआ है और f dash zero plus f dash two बराबर ये, और ये कॉन्टीन्यूस फंक्शन है, है ना, देखो दिया हुआ है कॉन्टीन्यूस फंक्शन है। हाँ, तो चलो देखो एफ डैश एक्स क्या होगा, पहले तो एफ डैश एक्स निकाल के रख लो क्योंकि एफ डैश की जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। तो एफ डैश एक्स इसको डिफ्रेंशिएट करो, कितना हो जाएगा a into e power x minus b into e power minus x, और इधर कितना हो जाएगा, इधर हो जाएगा माइनस वन से वन। अच्छा एक बात और ध्यान दो कि जब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं ना तो इक्वल साइन गायब हो जाता है, देख लो यहाँ पे इक्वल साइन गायब हो गया है ना। और सी एक्स स्क्वायर नहीं, सी एक्स स्क्वायर थोड़ी ना होगा, टू सी एक्स होगा, टू सी एक्स, इसको डिफ्रेंशिएट कर दो ना, टू सी एक्स और इधर वन से थ्री, इक्वल साइन गायब कर देना बेटा, जब भी डिफ्रेंशिएट करना तो एंड पॉइंट पर इक्वल साइन जो लगा हुआ है उसको आप हटा दीजिएगा। अब इसको डिफ्रेंशिएट करो क्या आएगा, two a x plus two c और थ्री से फोर, ठीक है। इक्वल साइन हटाने से ये फायदा होता है ना कि आर एच डी और एल एच डी किधर से निकाला जाए वो पता चल जाता है फिर। हाँ तो ठीक है, फिलहाल हमने डिफ्रेंशिएट कर दिया, इक्वल साइन गायब कर दिया, f dash zero plus f dash two बराबर ई दिया हुआ है, तो f dash zero plus f dash two बराबर ई दिया हुआ है, तो एफ डैश जीरो की वैल्यू एक्स वैल्यू जीरो इसमें आ रही ना, यहाँ पे जीरो रख दो, बस हो गया, ठीक है। तो एफ डैश जीरो बराबर हो जाएगा ए माइनस बी, ठीक है। अरे भाई यहाँ पर जीरो उठा के रख दो ना, पहले वाली लाइन में माइनस वन से वन के लिए ये रूल चल रहा है, तो माइनस वन से वन के बीच में तो जीरो होता है ना। अच्छा एफ डैश टू वन से थ्री के बीच में टू आता है ना, एफ डैश टू मतलब यहाँ पे four c plus four c बराबर ई, तो एक रिलेशन तो ये आ गया, ठीक है, इस वाले से ये आ गया। हाँ और अब ये दिया हुआ है कि कॉन्टीन्यूअस है हर जगह, तो जाहिर सी बात है आपको इसमें क्या करना है, इसमें एफ जब ये कॉन्टीन्यूअस है तो वन पे भी कॉन्टीन्यूअस होगा और थ्री पर भी कॉन्टीन्यूअस होगा, और ये जो टर्निंग पॉइंट्स है ना इनको देख करके हम लोग आइडिया लगाते हैं कि किस पॉइंट के रिस्पेक्ट में हम आगे पीछे चेक करें। तो एफ वन निगेटिव बराबर एफ वन पॉजिटिव कर देंगे, वन पर L H L R H L बराबर होने चाहिए, और इसी तरीके से थ्री पर L H L R H L बराबर होने चाहिए। वन पर एल एच एल कितना है, यहाँ पे वन माइनस एच रख दो, वन पर आर एच एल क्या है, हाँ तो भाई यहाँ पर तुम इस जगह पर वन प्लस एच रख दो, मतलब वन ही रख दो, हमें यहाँ पे वन प्लस एच रखो या वन रखो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जब कोई फर्क नहीं पड़ता तो आप बस आइडिया लगा लीजिए किधर हमें जाना है और वहाँ पे डायरेक्टली वन रख रख दो, ठीक है। तो F F one negative, F one negative का मतलब आप इधर आओगे तो ये जाएगा कितना, a into e power one और plus plus b into e की पावर माइनस वन, ठीक है, समझ में आ रही बात। एफ डैश वन निगेटिव क्या होगा, बस यहाँ यहाँ पर वन रख दो तो, और F F one positive, F one negative हो गया ये, और एफ वन पॉजिटिव आपको निकालना है। यहाँ पर डिफ्रेंशिएट नहीं, डेरिवेटिव वाला साइन नहीं है, L H L R H L वाला है, ठीक है, काम हो रहा है। तो एफ वन पॉजिटिव क्या होगा, यहाँ पर सी, समझ में आ रही बात। तो वन प्लस एच का होल स्क्वायर और limit h tending to zero करोगे ही करोगे तो यहाँ पर सी आ जाएगा, तो एक और रिलेशन आ गया, ठीक है। ए बी सी में एक ये रिलेशन है, ए बी सी में एक ये रिलेशन है, ए बी सी में एक और रिलेशन आ जाए, तुम अपने मन से सॉल्व कर लोगे, ठीक है।
अच्छा अब चलो जल्दी से कर लेते हैं। एफ थ्री निगेटिव बराबर एफ थ्री पॉजिटिव, ठीक है। एफ थ्री निगेटिव कितना होगा, नाइन सी, अरे c c into three minus h का whole square, c into three minus h का होल स्क्वायर और limit h tending to zero लिखा हुआ है तो नाइन सी तो आएगा, ठीक है। अच्छा और उधर F three positive, F three positive मतलब नाइन ए है ना, थ्री पॉजिटिव मतलब थ्री प्लस एच रखना है, थ्री प्लस एच का होल स्क्वायर मतलब नाइन ए और यहाँ पर six c plus six c, ठीक है। यहाँ पर जब थ्री प्लस एच रखोगे अंत में एच बराबर जीरो भी रखोगे, limit h h tending to zero लगा रहता है, तो ये हो गया, ठीक है। और जो मैं कह रहा हूँ ये तुम्हें इतना बेसिक तो पता ही होगा यार कॉन्टिन्यूटी का, है ना। तो चलो अब इन तीनों को जल्दी से तुम लोग सॉल्व करो अपने कॉपी में और इसका आंसर निकालो, ए की वैल्यू आ जाएगी ये, ठीक है। तुम लोग कर लेना, मैं क्यों करूं, तुम कर लेना। अरे इन तीनों को सॉल्व करना है बस तुम्हें, इसको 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 सॉल्व करना है, तुम कर लेना, देख लेना, एक की वैल्यू आ जाएगी, एक की वैल्यू ये आ जाएगी, ठीक है। मैं नहीं कर रहा हूँ, तुम्हारे ऊपर छोड़ रहा हूँ, तुम तुम्हें करना है, ठीक है। अब तुम भी ये मत कहना सर हो जाएगा, अरे तुम कैलकुलेशन किया करो, प्रैक्टिस किया करो, एग्जामिनर ये भी चेक कर रहे हैं कि तुम आ, कैसे कैलकुलेशन करते हो, पता चला सब कुछ तुम्हें आता है, कैलकुलेशन में ही गलती कर जाते हो, तो ऐसा ना हो, ठीक है। चलो तो तुम्हें ये समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद एक अगला क्वेश्चन, अब पढ़ लो तुम लोग पहले क्या लिखा हुआ है। Let bracket T denote the greatest integer less than or equal to t and limit x tending to 0 x into 4 upon x बराबर है। ये भी JEE Main 2020 में पूछा गया था। और आज हमने स्टार्टिंग में जो एक क्वेश्चन सॉल्व किया है ना, थोड़ा थोड़ा वैसा ही है, है ना, बाहर x लिखा हुआ है, अंदर कुछ लिखा हुआ है। चलो देखते हैं अभी क्या होता है। Then the function f x बराबर एक्स स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है sine pi x is discontinuous where x is equal to, मतलब ये डिसकॉन्टिन्यूस कहाँ पर होगा, और ए के फॉर्म में आंसर और ए की वैल्यू वो दी हुई है। तो अब तुम्हें सबसे पहला काम ये सॉल्व करना है, घबराना नहीं है, रोना नहीं है। हाँ देखो तुम्हें इसको सॉल्व करना है, limit x tending to zero. तो आप लोगों को एक रूल ये पता होगा, ब्रैकेट x बराबर x माइनस फ्रैक्शनल x, पता है ना, जैसे 9.5 है तो इसको आप 9.5 माइनस फ्रैक्शनल 9.5 लिख सकते हो ऐसे, ठीक है। इसकी वैल्यू 9 आएगी, ठीक है, और इसकी वैल्यू क्या आएगी 9.5 माइनस पॉइंट फाइव, और इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी बच्चों, इसकी वैल्यू 9, ठीक है। तो ये रूल आप लोगों को याद रहना चाहिए, काफ़ी काम आ जाता है।
ठीक है, चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं। तो उस रूल का थोड़ा सा यहाँ पे यूज़ कर लें, तो इसको लिख सकते हैं limit x tending to zero. ऐसा इसलिए कर रहे हैं ना क्योंकि हम x tending to zero पर देख रहे हैं ये इन्फाइनाइट के पास भाग जा रहा है और ब्रैकेट लगा हुआ है, तो हमारे पास ना आर एच एल निकालने का रह गया, ना एल एच एल निकाल पाएंगे इसमें, ना डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएशन एल हॉस्पिटल रूल जैसा कुछ है ही नहीं इसके अंदर। तो आप लोगों को क्या करना है, वो रूल लगा के पहले इसको सिंपल करना है। तो x इंटू क्या आ जाएगा, four upon x minus fractional four upon x, ठीक है, ये करना है। ये करने से तुम्हें बहुत आसानी हो जाएगी। Limit x into zero four minus x into fractional four by x. Fractional की वैल्यू कभी भी वन के ऊपर या ज़ीरो के नीचे नहीं हो सकती है, ज़ीरो और वन के बीच में होगी फ्रैक्शन की वैल्यू, ठीक है। ज़ीरो करेक्ट ज़ीरो से ओपन वन तक, करेक्ट वन नहीं, फ्रैक्शन की वैल्यू कभी भी कोई फ्रैक्शन ऐसा लिखा हुआ है तो इसकी वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जा सकती है, ज़ीरो से वन के बीच में। कोई भी फ्रैक्शन ज़ीरो और वन के बीच में होगा, ठीक है, ज़ीरो एग्जैक्ट, और इसको ऐसा कर देना ब्रैकेट एक्स, अरे सॉरी फ्रैक्शनल एक्स, ठीक है, तो ज़ीरो से वन के बीच, तो ये ज़ीरो से वन के बीच में और बाहर एक्स एंड ज़ीरो लिखा हुआ है, ये कुछ भी हो जाए, ठीक है, बाउंडेड फंक्शन थ्योरम आपने पढ़ा था लिमिट्स में, तो ये कुछ भी हो जाए, बाहर तो ज़ीरो लिखा हुआ है, तुम इसकी वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में कुछ भी ले लो अपने मन से, और बाहर ज़ीरो ज़ीरो से मल्टीप्लाई कर लो, चलो ले लो अपने मन में ज़ीरो से वन के बीच में कोई नंबर ले लो और उसको ज़ीरो से मल्टीप्लाई करके देख लो, ज़ीरो आ जाएगा। तो ज़ीरो इंटू समथिंग, और समथिंग भी क्या है, फाइनाइट है, ज़ीरो से वन के बीच में कुछ है या ज़ीरो ही होगा, जो भी होगा। तो एक्स टेंडिंग टू ज़ीरो दिया हुआ है तो तो ज़ीरो इंटू समथिंग ज़ीरो से वन के बीच में, तो वो ज़ीरो हो जाएगा, तो फोर बराबर ए, ठीक है, फोर माइनस ज़ीरो बराबर ए, मतलब ए बराबर फोर, ठीक है, तो ए की वैल्यू फोर आ गई। अच्छा ए बराबर फोर हो गया तो ये चारों ऑप्शंस क्या हो गए, देखो अंडर रूट फाइव हो गया, और ये क्या हो गया, थ्री हो गया, है ना, और ये क्या हो गया, फाइव हो गया। चेक करो, ए बराबर फोर रख दो तो ये कितना हो जाएगा, फाइव, और ये कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये नया समझ लो ऑप्शन बन गया, जब ए की वैल्यू ही आ गई तो एग्जामिनर ने जितना छिपाया था वो खुल गया है, रूट फाइव थ्री फाइव और टू समझ लो लिखा हुआ है, ठीक है। अब ये कहाँ पर डिसकॉन्टिन्यूअस है, ठीक है, ये डिसकॉन्टिन्यूअस कहाँ पर है, देखो ब्रैकेट के अंदर कुछ भी लिखा हुआ, अगर बाहर उस x पर, जिस x पर कहा जा रहा है उस x पर अगर बाहर जीरो हो जा रहा है तो जीरो के अगल बगल, अरे भाई तुम इसको कितना भी डिसकॉन्टिन्यूअस बना लो, बाहर अगर जीरो समथिंग इंटू जीरो, तुम कोई भी डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन लो उसको जीरो से मल्टीप्लाई करके देख लो, वो कॉन्टिन्यूअस बन जाएगा, जीरो ही बन जाएगा, ठीक है। तो भैया ये डिसकॉन्टिन्यूअस है और ये वाला तो कॉन्टिन्यूअस है, पर थ्री पर देखो साइन थ्री पाई, अगर एग्जैक्टली थ्री पर देखो क्या होगा, ये जो भी आए, ठीक है, वैसे नाइन आएगा, तो थ्री पाई जीरो, फाइव रख के देख लो जीरो, टू रख के देख लो जीरो, और जिस जिस x पर ये जीरो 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 आ भी रहा है ना, उस पर R H L L H L भी जीरो ही आ रहा होगा, साइन पाई एक्स के लिए कह रहा हूं मैं, ठीक है। तो थ्री फाइव टू पर ये चूंकि zero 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 R H L L H L value तीनों आ रहा है, तो इसका मतलब ये तीनों पर तो कॉन्टिन्यूअस है, तो पक्की बात है ये पहला ही वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है, ऐसे भी कह सकते हैं। अब ऐसे रूट फाइव पर देख लो, रूट फाइव पर ये कितना हो जाएगा, रूट फाइव पर एक्स स्क्वायर की वैल्यू फाइव के बराबर हो जाएगी, और फाइव पर आर एच एल फाइव है, फाइव पर वैल्यू फाइव है, फाइव पर एल एच एल फोर होता है, ठीक है। और रूट फाइव जब यहाँ रखोगे तो ये जीरो नहीं हो रहा है, तो बस रूट फाइव पर ही ये डिसकॉन्टिन्यूअस होगा। समझ में आ रही बात? तो इस क्वेश्चन में थोड़ा ए के फॉर्म में लिख करके तुम्हें थोड़ा सा घबराया गया था, और बाकी ब्रैकेट के बारे में इतना जान लो, इसमें जो मेन कॉन्सेप्ट है ये समझ लो। एक तो ये वाला रूल है ही जो तुम देख रहे हो, और ब्रैकेट के अंदर कुछ भी लिखा हुआ उसकी वैल्यू जब इंटीजर होती है तो वो डिसकॉन्टिन्यूअस होता है, पर जिन जगहों पर ये डिसकॉन्टिन्यूअस होता है, अगर उस जगह के लिए बाहर कुछ ऐसा लिखा हुआ है जो जीरो के बराबर हो जा रहा है और वो कॉन्टिन्यूस फंक्शन है, बाहर जीरो हो जा रहा है, कॉन्टिन्यूस फंक्शन है, तो जिस x के लिए ऐसा हो रहा है तो ब्रैकेट का जो डिसकॉन्टिन्यूस बनाने वाला जो कॉन्फिडेंस था वो लूज हो जाता है, और ये ज़ीरो के अगल बगल और ज़ीरो होने की वजह से पूरे को कॉन्टिन्यूस बना के छोड़ता है, ठीक है। तो ये थ्री फाइव टू पर कॉन्टिन्यूस बन जाएगा, सिर्फ रूट फाइव पर ही ये डिसकॉन्टिन्यूस रहेगा, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा अगला क्वेश्चन था। तो चलो देखें इसके आगे एक और क्वेश्चन है, उसको सॉल्व कर लेते हैं। If a function f is defined on minus one से one by three, minus one by three से one by three by this, एक फंक्शन ऐसा डिफाइंड है, ठीक है, और ये कॉन्टिन्यूस दिया हुआ है, तो आपसे कहा जा रहा है के की वैल्यू बताओ, और ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन तुम लगा चुके हो, बहुत बार लगा चुके हो, है ना, तो मैं भी लगा दे रहा हूँ, है ना। तो ये कॉन्टिन्यूस है तो पक्की बात है। अच्छा देखो, तुम लोग ये पढ़े हो ना, आ, कोई फंक्शन ऐसे दिया हुआ है एफ एक्स बराबर जी एक्स और x is not equal to a और x बराबर a पर k, और ये कॉन्टिन्यूस है। हाँ, अगर मान लीजिए ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस है तो limit x tending to a g x, मतलब आर एच एल और एल एच एल, ये के के बराबर होने चाहिए। इससे R H L L H L आ जाएगा, a plus h a minus h, a पर आर एच एल और एल एच एल इससे आ जाएगा, और वैल्यू एक्स बराबर ए पर वैल्यू के दिया हुआ है, तो R H L L H L जो है वो वैल्यू के बराबर जब हो जाता है तो कॉन्टिन्यूस हो जाता है, ठीक है। बस यही कॉन्सेप्ट यूज करेंगे इसमें। देखो अब ये कॉन्टिन्यूस है तो limit x tending to zero ये लिखा हुआ है, और ऐसा मैंने सब करा रखा है कॉन्टिन्यूटी चैप्टर में, है ना। Limit x tending to zero one by x log one plus three x upon one minus two x बराबर के। जिन बच्चों को ये रूल पता है वो तुरंत सॉल्व कर लेंगे। तो one upon x log one plus three x और माइनस लॉग वन प्लस नहीं वन माइनस one minus two x, ठीक है, आ, बराबर के। अब x को अंदर ले जाओ, लॉग, तुम्हें आंसर तो समझ में आ गया होगा क्या होने वाला है ना, minus log one minus two x upon x बराबर k, limit x tending to zero, limit x tending to zero, ठीक है बच्चों। चलो अब इसके बाद क्या करोगे, इसमें थ्री से डिवाइड कर दो, थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, इसकी वैल्यू वन पता है ना, इसकी वैल्यू वन, और यहाँ पे माइनस टू से डिवाइड कर दो और माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दो, इसको ऐसे कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो माइनस, चलो मैं अगले लाइन में कर रहा हूँ, तुम लोग कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो ऐसा हो गया है ना। तो इसके बाद हमने क्या किया, limit x tending to zero और थ्री लॉग वन प्लस, जो लॉग में वन प्लस करके लिखा हुआ है, जो वन प्लस करके लिखा हुआ है ये पार्ट, यही पार्ट नीचे, और ये ज़ीरो के पास जाना चाहिए, तो इसकी वैल्यू वन हो जाती है, ठीक है। तो फिलहाल ऐसा कर दिया, और उधर क्या है, minus of minus two log one minus two x और यहाँ पे माइनस टू एक्स बराबर के। अब समझ में आ रहा है, अब साफ सुथरा दिख रहा है, ठीक है। तो देखो minus two, one plus of minus two x, तो माइनस टू एक्स नीचे होना चाहिए, तो माइनस टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लिया, ठीक है। और इसकी वैल्यू वन, इसकी वैल्यू वन, और ये आ जाएगा थ्री प्लस टू बराबर के, और के की वैल्यू फाइव के बराबर। समझ में आ रही बात? तो इसका आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, फाइव, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, फाइव, ठीक है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन था ये, है ना। तो क्वेश्चन एकदम वैसे ही रिपीटेड थे, जैसा तुम हमेशा करते रहते हो वैसे ही क्वेश्चन है, और जो आने वाला है वै, वैसा ही होगा जैसा तुम कर कर चुके हो, हमेशा कर चुके हो, बस वहाँ पे घबराना मत। और क्वेश्चन को याद करने की कोशिश कभी मत किया करो कि हमने कैसे किया था, बस कॉन्सेप्ट अपना रेडी रखो, अपने लॉजिक्स को क्लियर रखो, वहाँ पर जो भी आएगा अपने लॉजिक पर करना, ठीक है, बड़े आसानी से हो जाएगा। कॉन्फिडेंस रखना फिर अपने ऊपर, ठीक है। चलो बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं, बाय बाय।